नमस्कार दोस्तों, ऑल Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर मैं सुजीत पांडे आप सभी का स्वागत करता हूं। साइंस के सौ Question है, बहुत ही अच्छे Question लेकर आए हैं, सिलेक्टेड Question है, स्पीड अच्छी रहेगी, Question का लेवल भी बहुत अच्छा है, आपको 2022 के एग्जाम में मिल सकते हैं। ईमानदारी से लगाइए और देखिए 50 प्रश्न सही आ पा रहे हैं या नहीं। केवल 50 प्रश्न का टारगेट है, देखते हैं आप में से कौन-कौन 50 प्रश्न सही कर पाता है। वीडियो को बिना देर किए हुए स्टार्ट करेंगे। प्लीज़ सभी अभी से वीडियो को लाइक कर दीजिए हमारी मेहनत के लिए। आपको आगे भी भरोसा दिलाता हूँ, ऐसे ही साइंस के अच्छे Question आते रहेंगे। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सभी प्लीज़ वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए। करते हैं वीडियो को स्टार्ट। आइसक्रीम में जिलेटिन क्यों मिलाया जाता है? तो आइसक्रीम में जो जिलेटिन होता है वो प्रशीतक को द्रुत करने के लिए मिलाया जाता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए, प्रशीतक को द्रुत करने के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला Question देखिए, इसमें पूछा गया है गोबर गैस का इनमें से प्रमुख अवयव क्या होता है? मीथेन, ईथेन, प्रोपेन या क्लोरीन। राइट आंसर हो जाएगा गोबर गैस में आपका मीथेन होता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर मीथेन प्रश्न के लिए राइट आंसर है। विद्युत चुंबक के रूप में सामान्यतः किस धातु का उपयोग होता है? ऑप्शन देखिए, तांबा, नर्म लोहा, निकल या कोबाल्ट। तो विद्युत चुंबक के लिए नर्म लोहा, जिसको आप सॉफ्ट आयरन भी बोलते हैं, ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। निम्न में से किस पौधे की वृद्धि में सबसे कम जल की आवश्यकता होगी? बताइए, बबूल, यूकेलिप्टस, आम या अमरूद। तो सबसे कम जल लगेगा बबूल के में। ऑप्शन नंबर ए, बबूल में सबसे कम जल की आवश्यकता होती है। आलू के अंकुर उपयोगी होते हैं किसके लिए? आलू के जो अंकुर होते हैं पोषण के लिए, श्वसन के लिए, जनन के लिए या फिर कायिक वर्धन के लिए। तो आयु के, आलू के अंकुर जो होते हैं ये जनन के लिए आवश्यक होते हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी, जनन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला Question देखिए, इसमें क्या पूछा गया है? इसमें आपसे पूछा गया है रक्त में कौन सा तत्व नहीं पाया जाता? लोहा, तांबा, मैग्नीशियम या फिर क्रोमियम। तो रक्त में जो ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से लोहा, तांबा, मैग्नीशियम पाया जाता है, क्रोमियम नहीं पाया जाता। Option number D chromium right answer है। अत्यधिक आघात वर्ध धातु इनमें से कौन सी है? प्लेटिनम, चांदी, लोहा या सोना। अत्यधिक आघात वर्ध धातु आपकी सोना होती है। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सोना बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कार्बन का न्यूनतम प्रतिशत किसमें होता है बताइए? ढलवे लोहे में, इस्पात में, पिटवा लोहा या कच्चा लोहा। सबसे कम कार्बन होगा आपका पिटवा लोहा। ऑप्शन नंबर यहां पर सी, पिटवा लोहा बिल्कुल सही आंसर है। किस प्रक्रम द्वारा कपूर आसानी से शुद्ध किया जा सकता है? ऑप्शन पढ़िए, इसमें पूछा गया आपसे ऊर्ध्वपातन, आसवन, क्रिस्टलीकरण या फिर अवसादन। तो कपूर को शुद्ध करने की जो विधि होती है, राइट आंसर हो जाएगा ऊर्ध्वपातन। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर है ऊर्ध्वपातन। अगला Question देखिए, मानव रक्त का पीएच मान लगभग कितना होता है? तीन, सेवन पॉइंट फोर, वन पॉइंट टू या सिक्स। तो मानव रक्त का पीएच मान आपका हो जाएगा सेवन पॉइंट फोर। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी प्रश्न के लिए राइट आंसर है। दोस्तों पीएच मान की बात हो रही है तो आप कमेंट करके बताइए दूध का पीएच मान, मूत्र का पीएच मान, नींबू का पीएच मान, केले का पीएच मान। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए यदि आपको इनमें से किसी एक का भी पीएच मान पता हो, कमेंट करिएगा। दूध का, मूत्र का, नींबू का और केले में से किसी भी का पीएच मान आपको याद हो तो कमेंट करिए। मानव शरीर में सबसे प्रचुर मात्रा <clears throat> में कौन सा तत्व होता है? कार्बन, कैल्शियम, नाइट्रोजन या ऑक्सीजन। तो मानव शरीर में ऑक्सीजन प्रचुर मात्रा में होता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी, ऑक्सीजन प्रश्न के लिए राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, टेट्रा एथिल लेड जिसको टीईएल भी बोला जाता है, पेट्रोल में क्यों मिलाया जाता है? हिमीकरण रोकने के लिए, क्वथनांक बढ़ाने के लिए, स्फुरांक बढ़ाने के लिए, अपविस्फोटक, अपविस्फोट रोधी दर बढ़ाने के लिए। तो टीईएल टेट्रालेथिल एड ये अपविस्फोटी दर बढ़ाने के लिए मिलाया जाता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, एक स्वाभाविक मानव एक मिनट में श्वास लेता है कितनी बार? तो एक स्वाभाविक मानव एक मिनट में आप 16 से 18 बार सांस लोगे। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी सही आंसर है, 16 से 18 बार सांस ले लोगे आप। पेप्सिन एक उदाहरण है किसका? एंजाइम का, हार्मोन का, विटामिन का या फिर खनिज का। तो जो पेप्सिन होता है ये आपका एंजाइम का उदाहरण है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए एंजाइम राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, विटामिन बी सिक्स की कमी से मानव में कौन सा रोग होता है? तो विटामिन बी सिक्स की कमी से मानव में आपकी रक्त अल्पता हो जाएगी। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी रक्त अल्पता राइट आंसर है प्रश्न के लिए। अफीम पाया जाता है किसमें बताइए, अफीम किससे पाया जाता है? ऑप्शन देख लीजिए, ऑप्शन के अनुसार सही आंसर क्या हो जाएगा? तो राइट आंसर है आपका पपावर सोमनीफेरम से। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी अफीम पपावर सोमनीफेरम से पाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, फफूंदी में सिंचित खाद्य पदार्थ है क्या? फफूंदी में सिंचित खाद्य पदार्थ इनमें से क्या है? तो आपका जो है लिग, लिग्निन, ये फफूंदी में सिंचित खाद्य पदार्थ है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। एंजाइम अनुपस्थित होते हैं किसमें बताइए, एंजाइम किसमें अनुपस्थित होते हैं? तो एंजाइम आपके जो हैं ये वायरस में अनुपस्थित होते हैं। ऑप्शन नंबर डी वायरस में अनुपस्थित होते हैं एंजाइम। प्रकाश संश्लेषण के दौरान विस्तृत ऑक्सीजन आता है कहां से? तो प्रकाश संश्लेषण के दौरान जल से आएगा ऑक्सीजन। ऑप्शन नंबर बी जल प्रश्न के लिए राइट आंसर है। फूल गोभी का अंश जो खाया जाता है उसे क्या कहा जाता है? तो फूल गोभी का अंश जो खाया जाता है उसको पुष्प रचना कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी पुष्प रचना को खाया जाता है। <clears throat> पॉस्चराइजेशन का अर्थ क्या होता है? तो पॉस्चराइजेशन का अर्थ होता है बासठ डिग्री सेल्सियस पर 20 मिनट तक जल अथवा दूध को गर्म करना। ऑप्शन नंबर यहां पर बी राइट आंसर है। मनुष्य के शरीर में यूरिया का अधिकतम मात्रा किसमें पाई जाएगी? तो सबसे अधिक यूरिया होगी आपके मूत्र में। ऑप्शन नंबर सी मूत्र में पाया जाएगा यूरिया सबसे अधिक। लोहे का सबसे बहुल प्रचुर स्रोत क्या है? तो लोहे का, आयरन का सबसे प्रचुर स्रोत है आपकी हरी सब्जियां, खासतौर पर पालक खाइए, पालक की भाजी, उसमें आयरन भरपूर मात्रा में होता है। फास्फोरस का अणुसूत्र क्या होता है? P two, P three, P five, four या पी फाइव। तो फास्फोरस का अणुसूत्र होता है आपका पी फोर। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी सही आंसर हो जाएगा पी फोर।
18 कैरेट कैरेट सोने में सोने का प्रतिशत कितना होता है? 18 कैरेट सोने में आपका 75 प्रतिशत सोना होता है और 24 कैरेट होता है 100 परसेंट सोना। 24 कैरेट गोल्ड सुना होगा आपने। सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व कौन सा है? सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व आपका फ्लोरीन है। ऑप्शन नंबर बी फ्लोरीन प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अनिश्चितता के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था या किसने किया है? तो अनिश्चितता का सिद्धांत हाइजेनबर्ग की देन है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी हाइजेनबर्ग प्रश्न के लिए राइट आंसर है। कैथोड किरणें बनी होती हैं किससे? तो आपकी कैथोड किरणें ये बनी होती है इलेक्ट्रॉन से। Option number A electron right answer है। मानव शरीर के कौन से अंग में लसिका कोशिकाएँ बनती हैं? तो मानव शरीर के आपके तिल्ली में लसिका कोशिकाएँ बनेगी। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी तिल्ली प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। बेकिंग सोडा का सही सूत्र इनमें से क्या हो जाएगा? तो बेकिंग सोडा जो रहता है आपका खाने वाला सोडा, उसको बोला जाता है N A H C O three sodium bicarbonate. Option number यहाँ पर डी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा बेकिंग सोडा के लिए। जीवन के लिए सबसे विषैली गैस कौन सी है? इनमें से जो ऑप्शन दिए गए हैं CO2, O2, H या CO, सबसे विषैली गैस यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं CO है। ऑप्शन नंबर डी CO बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। लोह अयस्क प्रकृति में किस अवस्था में पाए जाते हैं? लोह अयस्क जो प्रकृति में ऑक्साइड की अवस्था में पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर ए ऑक्साइड प्रश्न के लिए राइट आंसर है। समुद्र के पानी में सबसे अधिक लवण कौन सा है? समुद्र के पानी में सबसे अधिक लवण जो रहेगा यह आपका sodium chloride. Option number A यहां पर सही आंसर है सोडियम क्लोराइड। रबड़ को कड़ा करने के लिए किस पदार्थ को मिलाया जाता है? तो रबड़ को कड़ा करने के लिए सल्फर को मिलाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी सल्फर यहां पर प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। किसी निश्चित द्रव के लिए वाष्पन की दर निर्भर करती है किस पर? तो किसी निश्चित द्रव के लिए वाष्पन की दर आपका द्रव के ताप पर, द्रव की खुली सतह के क्षेत्रफल पर, वायु के ताप पर, उपरोक्त सभी कारकों पर निर्भर करेगी। ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर है। जटिल वैज्ञानिक गणनाओं के लिए प्रयोग किया जाता है किसको? तो जटिल वैज्ञानिक गणनाओं को प्रयोग करने के लिए प्रयोग किया जाता है आपका पास्कल। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, परमाणु पाइल का प्रयोग कहाँ होता है? तो परमाणु पाइल का प्रयोग होता है ताप ना, ताप नाभिकीय संलयन के प्रचलन में। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही आंसर हो जाएगा, ताप नाभिकीय संलयन के प्रचलन में। महान वैज्ञानिक आर्किमिडीज किस देश से संबंधित थे? तो महान वैज्ञानिक जो आर्किमिडीज थे ये आपके ग्रीस के थे। ऑप्शन नंबर डी ग्रीस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा।
निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ चुंबकीय है? एल्यूमिनियम, ऑप्शन देखिए, एल्यूमिनियम, क्वार्ट्ज, निकिल या फिर बिस्मथ। तो निकिल एक चुंबकीय पदार्थ है, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है निकिल। महासागर, अगला Question देखिए, महासागर का रंग नीला दिखाई देता है क्योंकि उस पर गिरने वाला प्रकाश क्या होता है? तो महासागर का रंग नीला दिखाई देता है, प्रकाश जो गिरता है वो प्रकीर्णित हो जाता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, प्रकीर्णित। संसार का सबसे छोटा पुष्प कौन सा है? संसार का सबसे छोटा पुष्प है आपका Wolffia, option number D Wolffia right answer है। सेल्सियस पैमाने पर जीरो डिग्री जो सेल्सियस फ़ारेनहाइट स्केल के कितने डिग्री के बराबर होगा? तो सही आंसर हो जाएगा बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट, ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी राइट आंसर है। एम्पियर मात्रक है किसका? एम्पियर जो है ये आपका विद्युत धारा का मात्रक है, ऑप्शन नंबर सी विद्युत धारा राइट आंसर है प्रश्न के लिए। द्विनाम पद्धति के प्रतिपादक इनमें से कौन है? तो द्विनाम पद्धति के प्रतिपादक आपके लीनियस हैं, ऑप्शन नंबर ए लीनियस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। कंप्यूटर को बताती है, कंप्यूटर को बताती है कि इसके उपकरणों का प्रयोग कैसे करना चाहिए। तो कंप्यूटर को operating system, option number D यहां पर सही आंसर हो जाएगा, बताती है कि इसके उपकरणों का प्रयोग कैसे करना चाहिए, ऑपरेटिंग सिस्टम ओएस। लेजर प्रिंटर में निम्नलिखित में से कौन सा एक लेजर प्रकार प्रयुक्त होता है? तो लेजर प्रिंटर में यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से अर्धचालक लेजर प्रयुक्त होता है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी सही आंसर है, अर्धचालक लेजर। जल सतह पर तेल की पतली परत रंगीन क्यों दिखाई देती है? तो जल की सतह पर जो तेल की पतली परत रहती है व्यतिकरण के कारण जो है रंगीन दिखाई देती है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी प्रश्न के लिए व्यतिकरण राइट आंसर है। पानी में लोहे की सुई डूब जाती है लेकिन जहाज तैरता रहता है, यह किस सिद्धांत पर आधारित है? तो ये आधारित है आपका आर्किमिडीज का सिद्धांत, ऑप्शन नंबर बी आर्किमिडीज का सिद्धांत राइट आंसर है। किसी अवरोध की कोर मतलब किनारे से प्रकाश का मुड़ना क्या कहलाता है? तो किनारे से प्रकाश का मुड़ना ये विवर्तन कहलाएगा, ऑप्शन नंबर बी विवर्तन प्रश्न के लिए राइट आंसर है। निम्न में से सबसे बड़ा फल कौन सा है? तो निम्न में से सबसे बड़ा फल जो ऑप्शन दिए गए हैं लोडोसिया, ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर है। निम्न में से सबसे बड़ी पत्ती वाला पौधा कौन सा है? सबसे बड़ी पत्ती वाला पौधा आपका है विक्टोरिया रीजिया, यहां पर ऑप्शन नंबर बी प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा विक्टोरिया रीजिया। अगला Question देखिए, इसमें क्या पूछा गया है? इसमें आपसे पूछा गया है रासायनिक रूप से साबुन क्या होता है? तो रासायनिक रूप से साबुन आपका यहां पर राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए वसा अम्लों के सोडियम लवण होते हैं, ऑप्शन नंबर डी वसा अम्लों के सोडियम लवण साबुन होते हैं। अगला Question देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व नहीं है? तत्व नहीं है तो तत्व आपका कांसा नहीं है, बाकी एल्यूमिनियम, सोडियम और मरकरी ये तीनों तत्व है, कांसा तत्व नहीं है।
पृथ्वी की सतह पर सर्वाधिक मात्रा में कौन सी धातु है? तो पृथ्वी की सतह पर सर्वाधिक मात्रा में आपकी एल्यूमिनियम धातु की बात हो रही है, धातु धातु धातु। Option number A right answer है। रेडियम किस खनिज से प्राप्त होता है? तो रेडियम जो है ये आपका पिच ब्लेड से प्राप्त होता है। Option number A pitch blade प्रश्न के लिए राइट आंसर है। नाभिक के अलावा कोशिका के किस कोशिकांग में डीएनए होता है? तो नाभिक के अलावा यदि आप देखेंगे तो कोशिका के माइटोकॉन्ड्रिया में डीएनए होता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर माइटोकॉन्ड्रिया राइट आंसर है। टीक और माइट वास्तव में क्या है? तो टीक और माइट ये वास्तव में एक मकड़ी वंशी है। ऑप्शन नंबर बी मकड़ी वंशी प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। मानव शरीर के कौन से अंग में लसिका कोशिकाएं बनती हैं? तो मानव शरीर का आपका दीर्घ अस्थि, इसमें लसिका कोशिकाएं बनेगी। ऑप्शन नंबर यहां पर डी दीर्घ अस्थि प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। विद्युत परिपथ किसे कहते हैं बताइए, विद्युत परिपथ क्या है? तो विद्युत परिपथ किसी विद्युत धारा के सतत तथा बंद परिपथ को विद्युत परिपथ कहा जाता है। Option number A right answer हो जाएगा। निम्नलिखित में से लंबाई की, लंबाई की सबसे छोटी इकाई क्या है? तो लंबाई की सबसे छोटी इकाई आपकी fermi metre. Option number D fermi metre प्रश्न के लिए राइट आंसर है। एक पेंडुलम की अवधि किस पर निर्भर करती है? तो एक जो पेंडुलम होता है इसकी अवधि उसकी लंबाई पर निर्भर करेगी। ऑप्शन नंबर बी लंबाई प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अंगोरा ऊन किससे प्राप्त किया जाता है? तो अंगोरा ऊन यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से खरगोश से प्राप्त होता है। अंगोरा नस्ल की एक बकरी भी आती है, याद रखना, लेकिन ऊन आपका खरगोश से प्राप्त होता है। अंगोरा ऊन की, अंगोरा नस्ल की एक बकरी भी आती है, बकरी ऑप्शन में दिया नहीं गया है। निम्नलिखित उद्योगों में से किसमें अभ्रक एक कच्चा माल के रूप में प्रयोग होता है? तो अभ्रक जो है ये विद्युत <clears throat> इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिकल उद्योग में कच्चे माल की तरह प्रयोग होता है। ऑप्शन नंबर डी। सबसे हल्का रेडियोधर्मी तत्व इनमें से कौन सा है? तो सबसे हल्का रेडियोधर्मी तत्व आपका ट्रिटियम है। ऑप्शन नंबर सी ट्रिटियम सबसे हल्का रेडियोधर्मी तत्व है। भारत में बिजली आपूर्ति लाइनों में किस पैरामीटर को स्थिर रखा जाता है? तो हमारे यहाँ बिजली आपूर्ति लाइन में फ्रिक्वेंसी स्थिर रहती है, कितनी हर्ट्ज रहती है? 50 हर्ट्ज या 60 हर्ट्ज? कमेंट करके बताइए। भारत में फ्रिक्वेंसी जो रहती है मोस्टली कौन सी यूज होती है, 50 हर्ट्ज या 60 हर्ट्ज? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। ग्रीन ईयर रोग किस फ़सल से संबंधित है? तो ग्रीन ईयर रोग ये आपके बाजरे की फ़सल से संबंधित है। ऑप्शन नंबर सी बाजरा प्रश्न के लिए राइट आंसर है। निम्नलिखित चार तत्वों में निम्नलिखित में से किसकी आयनीकरण क्षमता सबसे अधिक होगी? तो आयनीकरण क्षमता सबसे अधिक यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं चार तत्व, ऑर्गन की सबसे अधिक होगी। Option number A argon right answer हो जाएगा। इनमें से अधिकतम घनत्व वाली धातु कौन सी है? तो सबसे अधिक घनत्व वाली धातु यहाँ पर जो ऑप्शन दिया गया है ऑप्शन नंबर डी ओएस सही आंसर हो जाएगा। ओएस का फुल फॉर्म बताइए, एफ ई का फुल फॉर्म बताइए, एच जी का फुल फॉर्म बताइए। कमेंट बॉक्स में इन सभी के फुल फॉर्म बताइए जरा, देखते हैं किस किस को पता है। अगला क्वेश्चन देखिए, उत्कृष्ट गैसों की इलेक्ट्रॉन बंधुता कितनी होती है? उत्कृष्ट गैसों की इलेक्ट्रॉन बंधुता लगभग लगभग शून्य होती है, ऑलमोस्ट जीरो। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए राइट आंसर है। निम्नलिखित किस हरे किसे हरे रंग के प्रोटोजोआ के रूप में भी जाना जाता है? तो हरे रंग का प्रोटोजोआ कहा जाता है आपका युगलीना को। Option number D Euglena right answer हो जाएगा प्रश्न के लिए। मलेरिया परजीवी और अमीबा किस समूह के अंतर्गत आते हैं? तो मलेरिया परजीवी और अमीबा ये प्रोटोजोआ समूह के अंतर्गत आते हैं। Option number A right answer है। मैलिक एसिड किसमें पाया जाता है? तो मैलिक एसिड सेब में, एप्पल में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर मैलिक एसिड के लिए सेब राइट आंसर है। आई वॉश में इस्तेमाल होने वाला एसिड कौन सा है? तो आई वॉश में इस्तेमाल होने वाला एसिड है आपका boric acid. Option number C boric acid right answer है प्रश्न के लिए। एक चालक के विद्युत प्रतिरोध की इकाई क्या होती है? तो एक चालक के विद्युत प्रतिरोध की इकाई आपकी ओम होती है। ऑप्शन नंबर डी ओम प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। ठोस कोण की इकाई है क्या बताइए? ठोस कोण की इकाई इनमें से क्या है? तो ठोस कोण की इकाई होती है आपकी steradian. Option number C steradian प्रश्न के लिए सही आंसर है। मैक्सवेल किसकी इकाई है? तो मैक्सवेल जो है आपकी चुंबकीय प्रवाह की इकाई है। ऑप्शन नंबर सी चुंबकीय प्रवाह राइट आंसर है। भौतिक गुण किस पर निर्भर करता है? तो पदार्थ का भौतिक गुण ये परमाणु के आकार पर निर्भर करता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, परमाणु के आकार पर। आरोही मूल किसमें पाए जाते हैं? तो आरोही मूल आपके पाए जाते हैं पाइपर बेटल में। ऑप्शन नंबर है यहाँ पर सी पाइपर बेटल प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। डहलिया में पाई जाने वाली जड़ कौन सी है? तो डहलिया में पाई जाने वाली जड़ आपकी पुलकित जड़ होती है। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है, पुलकित जड़। चाय का लाल जो है रतुआ रोग किसके कारण होता है? तो चाय का लाल रतुआ रोग ये हरे शैवाल के कारण होता है। ऑप्शन नंबर डी हरा शैवाल राइट आंसर है। टिक्का रोग किस फसल से संबंधित है? तो टिक्का रोग जो है यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं ये मूंगफली से संबंधित रोग है। ऑप्शन नंबर सी मूंगफली राइट आंसर है। गेहूँ का रस्ट रोग <clears throat> एक कैसा रोग है? तो गेहूँ का जो रस्ट रोग होता है ये कवक जनक रोग है। Option number A fungal disease है। Option number A right answer है। निम्नलिखित में से कौन सा सामान्य उपकरण धार पर काम करता है, धारा पर काम करता है? तो सामान्य उपकरण आपका ट्रांसफार्मर ये धारा पर काम करता है। Option number B right answer हो जाएगा। घनयन का गठन किसने, किसके द्वारा होता है? तो घनयन का गठन आपका इलेक्ट्रॉन की कमी के कारण होता है, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन, कर्मी नहीं कमी होना चाहिए। इंसुलिन के स्राव के लिए निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि जिम्मेवार होती है? तो इंसुलिन का स्राव होता है अग्नाशय ग्रंथि से। ऑप्शन नंबर डी पैंक्रियाज या अग्नाशय ग्रंथि प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, किडनी की जो है निस्पंदन इकाई क्या है? तो किडनी की निस्पंदन इकाई आपकी नेफ्रॉन है। ऑप्शन नंबर डी नेफ्रॉन प्रश्न के लिए राइट आंसर है। निम्नलिखित ग्रंथियों में से कौन सा मानव शरीर से जोड़े में मौजूद रहता है? तो मानव शरीर में जोड़े में आपका एड्रिनल ग्रंथि रहती है। Option number A right answer है।
अगला क्वेश्चन देखिए, आरडीएक्स का आविष्कार किसने किया था? तो आरडीएक्स के आविष्कारक माने जाते हैं आपके Henning, option number D Henning प्रश्न के लिए राइट आंसर है। लाफिंग गैस क्या है बताइए, लाफिंग गैस क्या है? तो लाफिंग गैस होती है आपकी nitrous oxide, option number A nitrous oxide प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। टेफ्लॉन क्या है? तो टेफ्लॉन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा आपका, ये फ्लोरोकार्बन है, option number A fluorocarbon Teflon कहलाता है। निम्नलिखित में से किसमें कार्बन होता है? तो यहाँ पे जो ऑप्शन दिए गए हैं लिग्नाइट में कार्बन होता है, option number A lignite right answer है। रीढ़ की हड्डी और मस्तिष्क पर झिल्ली की सूजन से होने वाली बीमारी कौन सी है? तो रीढ़ की हड्डी और मस्तिष्क पर झिल्ली से होने वाली सूजन ये होती है मेनिंजाइटिस रोग, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। भारत में मलेरिया के पैंसठ प्रतिशत मामलों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा परजीवी जिम्मेदार होता है? तो यहाँ पर जिम्मेदार होता है आपका P vivax, option number B right answer है। अगला क्वेश्चन देखिए, गाठिया चीर के जोड़ों में निम्नलिखित में से किसके निक्षेप के कारण होता है? तो जोड़ों में आपका यदि यूरिक एसिड जमा हो जाएगा तो गाठिया रोग हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर यूरिक एसिड राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, सोडा पानी का आविष्कार किसके द्वारा किया गया है? तो सोडा पानी का आविष्कार ये Joseph Priestley, option number B यहाँ पर राइट आंसर है। हेमेटाइट का अगला क्वेश्चन देखिए, हेमेटाइट डैश का अयस्क है या खनिज है? तो हेमेटाइट ये आपका आयरन लोहे का अयस्क या खनिज है। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें आपसे पूछा गया है इनमें से कौन सी धातु इंसुलिन में उपस्थित होती है? तो इंसुलिन में आपका जिंक होता है, ऑप्शन नंबर सी जिंक होता है इंसुलिन में। और आज का ये आखिरी क्वेश्चन है आपके लिए, आपको कमेंट करके बताना है प्रसव के दौरान कौन सा पश्च पीयूष हार्मोन जो है निर्मुक्त होता है। आपको दो ऑप्शन दे रहा हूं, option number A oxytocin, option number B vasopressin. इनमें से कोई एक हार्मोन रिलीज होता है प्रसव के दौरान। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कौन सा हार्मोन रिलीज होता है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपको शुभ हो, बहुत बहुत धन्यवाद।